Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY and Advait Education. Myself Abhishek Gupta और यहाँ मैं आप लोगों को न्यू नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग बात करने आया हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं एनएचपीसी ने जूनियर इंजीनियरिंग की वैकेंसी बहुत सारी निकाली हुई है। मैं यहाँ मैकेनिकल इंजीनियर से रिलेटेड बात करने वाला हूँ। कहने का मतलब होता है आपका national hydro electric power corporation limited ने वैकेंसी निकाली हुई है, जिसे हम बोलते हैं मिनी रत्न कंपनी। क्या है? मिनी रत्न कंपनी है। ओके, ठीक है। यहाँ पर हम बात करेंगे कि फीस स्ट्रक्चर क्या है, एज लिमिट क्या है, कौन-कौन इसको फॉर्म फिल कर सकते हैं और एग्जाम का पैटर्न देखने वाले हैं और कौन सा कहाँ पर आपको टेस्ट सेंटर मिलने वाला है। ठीक है, तो देखिए फर्स्ट बात करता हूँ important dates. Online registration date की बात करते हैं तो फर्स्ट ऑफ सितंबर से स्टार्ट हो चुकी है। देन लास्ट डेट की बात किया जाए तो थर्टी ऑफ सितंबर को देखने को मिलेंगे। ओके, दिस वन। अगर सेकंड बात किया जाए junior engineering for mechanical branch, junior engineering for mechanical, और एक बात और क्लियर है कि ये जो पोस्ट निकला है ओनली फॉर डिप्लोमा होल्डर के लिए। ठीक है, ईयर की बात, एज लिमिट की बात किया जाए तो थर्टी ईयर ओल्ड रखा गया है। ठीक है, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात किया जाए तो थर्टी वन देखने को मिलेंगे in a mechanical engineer. Okay, next अगर मैं बात करूं एप्लीकेशन फीस की बात करूं तो जनरल, ओबीसी, डब्ल्यू, ईडब्ल्यूएस वाले कैंडिडेट को टू फिफ्टी रुपीज पे करने होंगे and S C, S T, P W D and ex serviceman को ये not need not to pay. Okay, and test centre की बात किया जाए तो ओवरऑल इंडिया में ट्वेंटी टू सिटीज़ में आपको टेस्ट सेंटर दिया गया है, आप देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं, एग्जाम रिलेटेड तो ये जो होगा कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला है। ठीक है, नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है आपको टू हंड्रेड मिलने वाले हैं और इस क्वेश्चन वन मार्क्स। ओके, और आवर्स की बात करेंगे तो थ्री आवर्स का आपका टाइम का ड्यूरेशन रहेगा पेपर हॉल में। ओके, और जो आपका जो पेपर रहेगा वो इंग्लिश और हिंदी दोनों में रहने वाला है। ठीक, तो देखिए इसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट पार्ट की बात किया जाए तो वन फोर्टी क्वेश्चंस, वन फोर्टी क्वेश्चन आपके डिसिप्लिन, दैट मीन्स कहने का मतलब जिस ब्रांच से आप बिलोंग करते हैं वहां से क्वेश्चंस आएंगे एंड टेक्निकल पार्ट्स बोल सकता हूँ। ठीक है, एंड सेकंड पार्ट में देखा जाए तो जनरल अवेयरनेस जो कि थर्टी क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। ठीक, एंड थर्ड पार्ट की बात करते हैं तो थर्टी क्वेश्चन रीजनिंग के पार्ट्स आने वाले हैं। तो आपका ये हो गया फुल इंफॉर्मेशन। अगर निगेटिव मार्किंग की बात किया जाए तो जीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स दिया, that means one fourth negative marking रखा गया। तो ये बात हो गई एनएचपीसीएल ने वैकेंसी निकाली हुई जूनियर इंजीनियरिंग की। तो हमारे GATE ACADEMY plus live channel पर आपका क्लासेज AE JE की क्लासेस चल रही है, तो आप इसे रजिस्टर कर सकते हैं जिससे आपको बेनिफिट मिलेगा और इस एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। Okay, thank you.